Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों आज एक और लेटेस्ट वीडियो आपके लिए लेकर आए फ्रेंड। बहुत ही अच्छी दोस्तों वैकेंसी आई है यहाँ पर, फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों तरह की यहाँ पर आपके लिए वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर बताऊंगा, जिसके लिए all over India candidate apply कर सकते हैं। सो दोस्तों इसके साथ ही कहूँगा अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि कोई भी हमारी लेटेस्ट वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच सके। सो दोस्तों जो कोन क्रेन्स है ये mnc कंपनी है जो कि क्रेन्स मैन्युफैक्चर करती है। पूरा डिटेल में आपको बता रहा हूँ, देख लेना पूरा वीडियो को किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। दोस्तों आपने गूगल खोलना और गूगल के अंदर लिख देना है कौन क्रेन करियर्स। जैसे आप लिखेंगे दोस्तों सबसे पहले कौन क्रेन्स का करियर्स का लिंक आ जाएगा, जैसे अपने मोबाइल, पीसी या लैपटॉप से आप सर्च करते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कौन क्रेन्स की वेबसाइट आ चुकी है और यहाँ पर लिखा है ओपन पोजीशन इन इंडिया और ओपन पोजीशन नीचे, ठीक है। तो अगर आपने इंडिया में सर्च करना है तो ऊपर क्लिक कीजिए, अगर वर्ल्ड वाइड क्लिक करना है तो जो आप चेक करना चाहते हैं वर्ल्ड वाइड वैकेंसी तो आपको नीचे क्लिक करना पड़ेगा। सो दोस्तों मैं उन्हें ऊपर क्लिक कर दिया ओपन पोजीशन इन इंडिया। तो यहाँ पर आप देखेंगे इंडिया की वैकेंसी यहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अलग अलग वैकेंसीज यहाँ पर आपको मैं दिखा रहा हूँ। देखिए जो अगस्त और सितंबर की आपको यहाँ पर वैकेंसी दिखेगी। सेल्स की जो वैकेंसी है 25 अगस्त 2022 को आई है, जो कि अभी ओपन है। उसके बाद है 9 सितंबर की P L M and D T training communication. उसके बाद दोस्तों अलग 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 वैकेंसीज आप देख सकते हैं। Administrator global I T support senior specialist की वैकेंसी है। उसके बाद आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की भी दोस्तों वैकेंसी है डिज़ाइन में 18 अगस्त 2022 की वैकेंसी है, पुणे लोकेशन के लिए ओपन है ये भी, ठीक है। तो इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वाला कैंडिडेट जो यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा देखेंगे आप अलग अलग दोस्तों वैकेंसीज आपको दिखेंगी। फिर है दोस्तों डिज़ाइन इंजीनियर की वैकेंसी क्रेन प्लेटफॉर्म इंजीनियरिंग 6 सितंबर को आई है, तो ये पुणे लोकेशन के लिए, तो इसको क्लिक करके आपको बता देता हूँ कंपनी ने यहाँ पर मांगा क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों मिनिमम आपके पास 2 साल तक का एक्सपीरियंस इन डिज़ाइन इंजीनियरिंग और आपने बी बीटेक मैकेनिकल में किया, तो इस तरह की आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेंगी। आप देख सकते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर आपको काम करना होगा। स्किल्स कौन कौन सी चाहिए एनएक्स से रिलेटेड, ठीक है, फीस से रिलेटेड आपको नॉलेज है तो यहाँ पर आप ज़रूर अप्लाई कीजिए। तो यहाँ पर मैं बैक कर देता हूँ और भी आपको जो है फ्रेशर की वैकेंसी यहाँ पर दिखाऊंगा। सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे trainee engineer की वैकेंसी है सैप के लिए। जो सैप जो दोस्तों जो रहता है इसमें सबसे ज़्यादा जो है सैलरी मिलती है, जो स्टार्टिंग सैलरी ही बहुत ज़्यादा जाती है, ठीक है। तो सैप कोर्स जिन्होंने किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने सैप कोर्स नहीं किया है फ्रेशर से लेके एक साल तक का जिन्हें एक्सपीरियंस है तो वो भी यहाँ पर दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह की आपकी दोस्तों यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेंगी। आपको नॉलेज रिलेटेड टू सैप के बारे में कुछ पढ़ना भी है तो आप जो है नेट के थ्रू भी पढ़ सकते हैं। जस्ट आपको नॉलेज होनी चाहिए कि सैप होता क्या है। तो यहाँ पर अगर आपको इंटरव्यू में पूछा जाता है तो जस्ट आपको जस्ट नॉलेज है तो आपको यहाँ पर आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। जब मतलब जो आपको प्रैक्टिकल वर्क है वो तो यहाँ पर कंपनी में काम करके ही पता चलेगा। देखिए यहाँ पर अप्लाई नाउ का बटन दिया गया है, तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो इसके अलावा भी और भी मैं आपको दिखा रहा हूँ ट्रेनिंग इंजीनियर की वैकेंसीज, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पे हम यहाँ पर चलेंगे दोस्तों, और नेक्स्ट पेज पे जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर और वैकेंसीज आपको दिखेंगी। देखिए डिज़ाइन इंजीनियर पोर्ट क्रेन्स की यहाँ पर वैकेंसी है महाराष्ट्र के लिए, ठीक है। डिज़ाइन की और भी वैकेंसी, और यहाँ पर कितना एक्सपीरियंस भी चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर भी बीटेक मैकेनिकल प्रोडक्शन वाले अप्लाई कर सकते हैं, मिनिमम पाँच साल तक का एक्सपीरियंस है, ये अलग पोस्ट है, तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं डिज़ाइन के लिए। अब चलेंगे आगे, जो अलग अलग वैकेंसी देखेंगे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है trainee engineer global IT support, ठीक है। तो यहाँ पर कौन कौन अप्लाई कर सकता है ग्लोबल आईटी सपोर्ट के लिए। देखिए यहाँ पर जहाँ पर आईटी ने जिन्होंने किया है, ठीक है, आईटी में आपने किया है, कोई डिग्री की है। अब देखिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है, graduate in computer science, BSc, BCA, BCS, B, zero to one year experience, तो यहाँ पर वो अप्लाई कर सकते हैं। अब किसी भी जॉब को आपने अप्लाई करना है, किस तरह करना है, ये अप्लाई नाउ का बटन दिया गया है। उसके बाद अप्लाई पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर एक अकाउंट, अगर आपने कभी kone cranes में पहले अप्लाई किया है, ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर दीजिए। जो न्यू कैंडिडेट है जिन्होंने कभी अप्लाई नहीं किया वो एक अकाउंट को यहाँ पर क्रिएट करेंगे। उसके बाद आपने ऊपर ही आना, उसी तरह लॉगिन करके अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट के लिए देखिए यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालिए, रीटाइप कीजिए ईमेल आईडी, चूज़ पासवर्ड लीजिए एक मिनिमम एट करेक्टर्स का, फिर पासवर्ड लीजिए, फर्स्ट नेम लास्ट नेम लीजिए, कंट्री ऑफ रेजिडेंस किस कंट्री से आप अप्लाई कर रहे हैं, इंडिया, ऑब्वियसली अगर इंडिया से कर रहे हैं तो इंडिया यहाँ पर लेकर आपको चूज़ करके प्राइवेसी स्टेटमेंट को पढ़ के यहाँ पर, ठीक है, तो आपने आपका एक अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट के बाद आपने क्लिक करना है प्लीज़ साइन इन पे। प्लीज़ साइन इन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ईमेल आईडी और अपना पासवर्ड भरना है, ठीक है, और यहाँ पर साइन इन कर देना। उसके बाद अपना रिज्यूमे अपलोड करना है। किसी भी तरह का फ्रेशर या एक्सपीरियंस रिज्यूमे चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से दोस्तों आप ले सकते हैं। इंडिया की और भी मल्टीनेशनल कंपनीज में अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। सो दोस्तों मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।